दोस्तों हम सब जानते हैं कि पुराने समय में युद लड़ने के लिए आदनिक हत्यार नहीं हुआ करते थे, जिसकार्ण युद तलवारों से लड़े जाते थे, और इन युदों में गोड़ों का आम ही प्रियोग होता था, ऐसे ही कई युद भारत में में लड़े गए, ज जिसकार्ण आज हम चुराओं पर उन युदाओं की प्रतिमाईं आम ही देखते हैं, लेकिन इन प्रतिमाँ में गोड़ों की प्रतिमा कुछ अलग लग तरह देखने को मिलती हैं, कई प्रतिमा में गोड़ा दोनों पैर उठाए खड़ा होता हैं, जिसकार्थ यह होता है क योदा ने कई युद किये हैं और युद करते समय युदा की मृत्यू हो गई थी जिसका अर्थ यही है कि योदा युद लड़ते लड़ते शीद हुआ था तो वहीं कई प्रतिमाओं में गोड़ा एक पैर को उठाए खड़ा होता है जिसका अर्थ यह होता है कि युद करते समय वीर काफी जखमी हुआ था लेकिन मृत्यू इलाज के समय युद के कारण लगी चोटों के कारण हो गई थी तो वहीं कई प्रतिमाओं में गोड़े के चारो पैर एकी स्तिति में होते हैं जिसका अर्थ यही है कि इस युदा ने कई जंग लड़ी हैं प्रन्तु इस युदा के मृत्यू ने तो युद के कारण हुई और ने ही युद के कारण लगी चोटों से बाद में हुई बलकि समाने स्तिति में उनकी मृत्यू हुई थी आशाय दोस्तों आपको यह जानकरी अच्छी लगी होगी